अच्छा सुनो, ये चैप्टर का लेक्चर टू एंड थ्री देख के आना, फिर ये वाला खोलना, नहीं तो ये नहीं समझेगा। एंड इसका PDF भी डिस्क्रिप्शन में है, खोल लेना। चलो bye.
Hello everyone, my name is Parth and welcome back to my YouTube channel. हमने शुरू किया है carbon compounds from SSC class 10 science 1 chapter number 9, जिसका देखेंगे Lecture 4। Lecture 4 page number 118 से लेके 120 के ऊपर आधारित होगा, जिसमें हम बात करेंगे homologous series के बारे में। लास्ट लेक्चर में हमने Functional groups पढ़े थे बहुत सारे, halogens, alcohol, acid, aldehyde, ketone, ester, ether, amine, ये सब हमने पढ़ा है। Functional group and homologous series, इनके ऊपर कौन से टाइप के क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, ये सारे Question Answers भी हम लेक्चर के अंत में देखने वाले हैं। उनको भी चेकआउट कर लेना, पढ़ लेना, प्रिपेयर कर लेना। And if you are new to channel, SUBSCRIBE करना, शेयर करना, वीडियो को लाइक भी करना, घंटे का आइकन बजाकर चले जाना। तो शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। सबसे पहली बात, सबसे पहली बात, ये होमोलोगस का मतलब क्या होता है, शब्द का मतलब क्या है। होमो मतलब सिमिलर, लोगस मतलब स्ट्रक्चर। इस वर्ड का लिटरल मीनिंग है सिमिलर इन स्ट्रक्चर। बहुत बढ़िया। अब इसको थोड़ा साइड में पार्क करो, आपको दूसरी बात बताता हूं। लास्ट लेक्चर में पढ़ा था, याद है ना सबको, R O H. What is this? This is the general formula for alcohols. R क्या होता है? एल्काइल ग्रुप होता है। ओ एच क्या होता है? हाइड्रोक्सिल ग्रुप होता है। बहुत बढ़िया, बनाकर देखते हैं ना। चलो मान लो हमने लिया मीथेन, सबको याद है मीथेन। मीथेन का फॉर्मूला था C H four, one carbon four hydrogen. बहुत बढ़िया। सी एच फोर में से एक हाइड्रोजन निकाल देते हैं तो सी एच थ्री बनता है। इसको हमने मिथाइल ग्रुप बोला था, बोला था ना। अब इस सी एच थ्री के बाजू में अगर मैं एक ओ एच लगा दूं तो ये मिथाइल अल्कोहल बन जाता है। मिथाइल अल्कोहल कॉमन नेम है, इसका IUPAC name, official IUPAC name क्या होगा? मिथेनॉल होगा। ठीक है ना, ठीक है। फिर इथेन लेते हैं। इथेन का फॉर्मूला क्या है? सी टू एच सिक्स, दो कार्बन छह हाइड्रोजन। इसमें से भी एक हाइड्रोजन निकाल दो तो सी टू एच फाइव इथाइल बनता है। एंड इसके भी बाजू में अगर OH लगा दे, C two H five O H, ethyl alcohol बनता है। कॉमन नेम है ना, आईयूपीएसी नेम क्या होगा? एथेनॉल। बहुत बढ़िया। प्रोपेन लेते हैं। प्रोपेन का फॉर्मूला क्या है? सी थ्री एच एट, एक हाइड्रोजन हटा दो, सी थ्री एच सेवन, प्रोपाइल बन जाता है। मिथाइल, इथाइल, प्रोपाइल। इसको भी बाजू में एक OH लगा देंगे तो प्रोपाइल अल्कोहल बन जाएगा। आईयूपीएसी नेम क्या होगा? प्रोपेनॉल। हमने क्या किया? कुछ नहीं किया, एल्केन लिया, एल्केन में से एक हाइड्रोजन निकाल करके हमने Functional group लगा दिया, तब जाके हमारा अल्कोहल बन गया। ठीक है, ऐसे ही मैं ब्यूटेनॉल बना सकता हूं, सी फोर एच नाइन ओ एच। ब्यूटेन का फॉर्मूला होता है सी फोर एच टेन, एक हाइड्रोजन हटा दो, C four H nine O H लगा दो तो बन जाएगा ब्यूटेनॉल।
अरे है कि नहीं? आई होप आपने प्रैक्टिस किया हुआ है लास्ट लेक्चर में। अगर प्रैक्टिस किया है तो ही समझेगा, नहीं तो समझने वाला भी नहीं है। ठीक है, फिर उसी तरह से हम पेंटेनॉल बना सकते हैं जिसमें पांच कार्बन होंगे, C five H eleven O H. अब एक बात बताओ मुझे, क्या हम यहां पर एक अल्कोहल्स की सीरीज बना रहे हैं? एक कार्बन वाला अल्कोहल मेथनॉल, दो कार्बन वाला एथेनॉल, तीन कार्बन वाला प्रोपेनॉल, चार कार्बन वाला ब्यूटेनॉल, एक सीरीज बन रही है अल्कोहल्स की। तो हम क्या बोलेंगे? देखो, a series of compounds is formed by joining the same functional group in the place of a particular hydrogen atom on carbon chain of increasing length. काफी बड़ा सा सेंटेंस है, इसका मतलब आपको बताता हूं। देखो, हमने पहले मीथेन लिया जिसमें एक कार्बन होता है, हाइड्रोजन निकाला, OH लगाया, मेथनॉल बन गया। फिर हमने इथेन लिया जिसमें दो कार्बन होते हैं, H निकाला, OH लगाया, एथेनॉल बन गया। फिर हमने प्रोपेन लिया जिसमें तीन कार्बन होते हैं, H निकाला, OH लगाया, प्रोपेनॉल बन गया। तो एक बात बताओ, क्या ना इससे कार्बन की जो चेन है उसकी लेंथ इंक्रीज हो रही है। एक कार्बन, दो कार्बन, तीन carbon, methane, ethane, propane, butane, carbon की जो चेन है उसकी लेंथ इंक्रीज हो रही है। लेकिन हम प्रोसेस सिमिलर कर रहे हैं ना, हाइड्रोजन निकाल रहे हैं, OH लगा रहे हैं, Functional ग्रुप लगा रहे हैं, तब जाके पूरा एक सीरीज बन रहा है अल्कोहल्स का। Are you understanding? एक बार वापस पढ़ो इसको। A series of compound is formed by joining the same functional group in place of a particular hydrogen. Hydrogen निकाल के OH लगा रहे हैं एंड कार्बन की जो चेन है उसकी लेंथ इंक्रीज हो रही है। अब मुझे एक बात बताओ, ये जो सीरीज हमने बनाई है, क्या इन सबके अंदर सेम Functional ग्रुप है? हाँ है। क्या इन सबका जनरल फॉर्मूला सेम है? हाँ है। क्या इन सबका स्ट्रक्चर भी सिमिलर है? हाँ है। फर्क सिर्फ इतना है कि कार्बन का जो चेन है उसका लेंथ इंक्रीज हो रहा है, बाकी सब सेम है, Functional ग्रुप सेम है एंड जनरल फॉर्मूला सेम है। तो ये जो सीरीज बनता है ना, इसको हम क्या बोलते हैं? Homologous series बोलते हैं। समझ में आई बात Homologous series क्या होती है? बहुत ही सिंपल सा कंसेप्ट है। ये हमने अल्कोहल की सीरीज बनाई, इसी तरह से हम एसिड की सीरीज बना सकते हैं, कार्बोक्सिलिक एसिड की, एल्डिहाइड की सीरीज बन सकती है, कीटोन्स की सीरीज बन सकती है, एस्टर की, अमाइन की, ईथर की, हर एक Functional ग्रुप की हम एक Homologous series बना सकते हैं। सिंपल। Homologous series क्या होती है तो हमने देख लिया। अब इस Homologous series के कुछ कैरेक्टर्स होते हैं, कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं जो हमें समझने हैं। ठीक है, अल्कोहल की सीरीज याद करो, उसका सेकंड मेंबर कौन है? इथेनॉल है, जिसका फॉर्मूला क्या है? C two H five O H. पहला मेंबर कौन है? मेथनॉल, जिसका फॉर्मूला क्या है? C H three O H. अब क्यों ना हम इन दोनों के फॉर्मूलाज को सब्ट्रैक्ट करें, माइनस करके देखें ऐसे, तो मुझे क्या मिलेगा? OH OH कैंसिल हो गया, C2 माइनस C कितना बचेगा? वन कार्बन।
H5 माइनस H3 कितना बचेगा? दो हाइड्रोजन। तो जब मैंने एथेनॉल एंड मेथनॉल के फॉर्मूलाज को सब्ट्रैक्ट किया तो मुझे CH2 का डिफरेंस मिला। एंड ये जो CH2 ग्रुप है ना, इसको हम बोलते हैं methylene unit. Methylene unit, confuse मत हो जाओ, CH3 मतलब मिथाइल होता है, CH2 मतलब मिथिलीन होता है। फर्क समझो, CH3 methyl, CH2 methylene. ठीक है, एक और बार ट्राई करके देखते हैं, एक और एग्जांपल देखते हैं। थर्ड मेंबर है प्रोपेनॉल जिसका फॉर्मूला है C three H seven O H. Second member है एथेनॉल जिसका फॉर्मूला है C two H five O H. इनके भी फॉर्मूलाज को अगर हम सब्ट्रैक्ट करें, माइनस करें तो क्या मिलेगा? O H O H cancel, C three minus C two कितना बचा? One carbon. H seven minus H five कितना बचा? दो हाइड्रोजन। तो यहां पर भी मुझे डिफरेंस कितना मिल रहा है? सी एच टू यूनिट का मिल रहा है, मतलब मिथिलीन यूनिट का डिफरेंस मिल रहा है। एक और example, fourth member butanol C four H nine O H, third member propanol C three H seven O H. Subtract करो, माइनस करो, चलो करके देख लो। ओ एच ओ एच काट दो, C four minus C three one carbon, H nine minus H seven दो हाइड्रोजन। तो यहां पर भी हमें डिफरेंस कितना मिल रहा है? मिथिलीन यूनिट का। मुद्दा ये है, पॉइंट ये है, Homologous series में जो नेबरिंग मेंबर्स होते हैं, ध्यान से सुनना मैं क्या बता रहा हूं, Homologous series में जो नेबरिंग मेंबर्स होते हैं बाजू बाजू के, उनके फॉर्मूला को अगर आप सब्ट्रैक्ट करो ना तो आपको हमेशा मिथिलीन यूनिट का डिफरेंस मिलेगा, सी एच टू यूनिट का डिफरेंस मिलेगा। एक और बार बताऊं, ठीक है, Homologous series के जो नेबरिंग मेंबर्स हैं बाजू बाजू के, उनके केमिकल फॉर्मूला को आप सब्ट्रैक्ट करो तो आपको क्या मिलेगा? सी एच टू यूनिट मतलब मिथिलीन यूनिट का डिफरेंस मिलेगा। And this is applicable to any homologous series. Alkane का homologous series, alkene, alkyne, carboxylic acid, ketone, aldehyde, ester, ether, amine, कोई भी Homologous series बना लो, नेबरिंग मेंबर्स के केमिकल फॉर्मूला को सब्ट्रैक्ट करोगे तो मिथिलीन यूनिट का डिफरेंस मिलेगा। ये हो गया पहला कैरेक्टर, समझ गया पहला कैरेक्टर। दूसरी बात, ये जो सी एच टू यूनिट है, मिथिलीन यूनिट है, इसका मॉलिक्यूलर मास कितना होता है ये हमें ढूंढना है। अब कार्बन का एटॉमिक मास होता है ट्वेल्व डाल्टन्स। एटम्स का जो मास है ना वो डाल्टन्स में कैलकुलेट किया जाता है, मेजर किया जाता है, एंड उसको हम डिनोट करते हैं by the alphabet U. Carbon is equal to twelve U, U मतलब क्या? डाल्टन। एंड हाइड्रोजन का एटॉमिक मास कितना है? वन डाल्टन। तो सी एच टू का मॉलिक्यूलर मास कितना होगा? कार्बन का बारह, ठीक है, दो हाइड्रोजन है तो ट्वेल्व प्लस वन प्लस वन कितना हो गया? चौदह। तो सी एच टू का मॉलिक्यूलर मास हमें मिलेगा फोर्टीन डाल्टन्स।
तो can I say second character, homologous series में जो नेबरिंग मेंबर्स होते हैं बाजू बाजू के, उनके मॉलिक्यूलर मास में 14 डाल्टन्स का डिफरेंस मिलेगा। पॉइंट समझो, नेबरिंग मेंबर्स के केमिकल फॉर्मूला में CH2 का डिफरेंस था तो उनके मॉलिक्यूलर मास में 14 डाल्टन्स का डिफरेंस होगा कि नहीं होगा? सेकंड कैरेक्टर समझा। एंड तीसरी बात, chemical properties of members of a homologous series show similarity. मतलब हमारे homologous series में जितने भी मेंबर्स हैं उनकी केमिकल प्रॉपर्टी सिमिलर होती है, लेकिन केमिकल प्रॉपर्टी मतलब क्या? ये जो मेंबर्स हैं ना homologous series के, वो सिमिलर टाइप के रिएक्शंस दिखाते हैं, ठीक है। Members show similar types of reactions. For example methane याद है ना सबको, CH4। Methane को हम एज अ फ्यूल यूज करते हैं, उसको हम जला सकते हैं, मतलब मीथेन मुझे कंबशन रिएक्शन दिखाता है, कंबशन दिखाता है। इथेन भी मुझे कंबशन दिखाता है, प्रोपेन भी मुझे कंबशन दिखाता है, ब्यूटेन भी कंबशन दिखाता है, pentane, hexane, heptane, octane, nonane, decane, सारे अल्केन्स कंबशन रिएक्शन दिखाते हैं, मतलब उन सब की केमिकल प्रॉपर्टीज सिमिलर हैं। समझ रहे हो? So what is chemical property? The members show similar reactions, they take part in similar reactions, इसको बोलते हैं केमिकल प्रॉपर्टी। <sighs> यहां तक बात समझ में आ गई पक्का? अच्छा, तो नेक्स्ट कैरेक्टर देखो क्या है हमारा, physical properties of members of homologous series. Physical property मतलब क्या? किसी भी कंपाउंड की melting point, boiling point, density, ये जो सारी प्रॉपर्टीज हैं इनको हम फिजिकल प्रॉपर्टी बोलते हैं। Melting point, boiling point, density and और भी होती हैं। तो यहां पर क्या हो रहा है, physical properties of members of homologous series show gradation. Gradation मतलब ग्रेजुअल इंक्रीज, ग्रेजुअल इंक्रीज। नहीं समझा? समझेगा। अल्कोहल का homologous series याद करो, सबसे पहला मेंबर कौन है हमारे पास? मेथनॉल है। उसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला मुझे और आपको दोनों को पता है, CH3OH होता है, CH3OH। ये लोग ने क्या किया, आपके टेक्स्ट बुक में उस फॉर्मूला को और कंडेंस कर दिया है एंड ऐसे लिख दिया है CH4O। देखो कंफ्यूज होने वाली और डरने की कोई बात नहीं है। यहां पर सिर्फ वो लोग ने क्या किया, सारे हाइड्रोजन एक साथ लिख दिए। CH3OH का जो आखिरी वाला हाइड्रोजन है उसको एक साथ कर दिया तो CH4 हो गया, ठीक है ना, और कुछ भी कॉम्प्लिकेटेड नहीं किया हुआ है। इसका स्ट्रक्चरल फॉर्मूला क्या रहेगा, CH3 single bond OH, बिल्कुल ये हमें पता है। Number of carbon atoms, methanol में कितने कार्बन है, एक ही कार्बन है, लिख देंगे। एंड मेथनॉल का बॉइलिंग पॉइंट है 63, 63 डिग्री सेल्सियस, ये याद रखना। सेकंड मेंबर कौन है हमारा? एथेनॉल। उसका फॉर्मूला क्या होता है मुझे और आपको दोनों को पता है, C two H five O H. ये लोगों ने उसको कंडेंस कर दिया C two H six O. Simple है ना, वही बात हो गई। इसका स्ट्रक्चरल फॉर्मूला है C H three C H two O H, ये हमने ऑलरेडी बनाकर देखा हुआ है लास्ट लेक्चर में। इसमें कितने कार्बन एटम है? दो कार्बन एटम है। इसका बॉइलिंग पॉइंट कितना है? 78। मेथनॉल का 63 था, एथेनॉल का 78 है। मतलब can I say there is gradual increase in the boiling point, boiling point increase हुआ है। इसको हम बोलते हैं gradation. Gradual increase in the physical property is called as gradation. समझ रहे हो मेरी बात को? तीसरा मेंबर कौन है? प्रोपेनॉल, C three H seven O H, condense कर देंगे सी थ्री एच एट ओ, ऐसे लिख दिया है। स्ट्रक्चरल फॉर्मूला बोलो C H three C H two C H two O H. कितने कार्बन है? तीन कार्बन है। एंड इसका बॉइलिंग पॉइंट कितना है? 97 डिग्रीज। सो हमें क्या ऑब्जर्व हो रहा है, क्या ऑब्जर्व कर सकते हैं हम लोग? There is gradual increase in the physical property, जिसको बोलते हैं ग्रेडेशन। ये हो गए सारे कैरेक्टरिस्टिक्स। तो अभी एक काम करते हैं, लेट अस समराइज एवरीथिंग। जितना भी हमने पढ़ा फटाफट उसको समराइज कर लेते हैं। देखो, while going from one member to the next in the series, एक मेंबर से दूसरे मेंबर की तरफ अगर आप जाते हो, मतलब आप मेथनॉल से एथेनॉल पे जाते हो, तो क्या होगा? One methylene unit gets added. हाँ, मेथनॉल से आप एथेनॉल बनाओगे तो सी एच टू बढ़ जाता है, हमने ये करके देखा हुआ है ऑलरेडी। सी एच टू का मॉलिक्यूलर मास कितना है? 14 डाल्टन। तो can we say molecular mass will also increase by 14 daltons. Methanol से आप एथेनॉल की तरफ जाओगे तो 14 डाल्टन बढ़ता है। एंड एक बहुत ही ज्यादा डिफिकल्ट पॉइंट ये लोग ने बोला है कि number of carbon atoms increases by 1, जैसे कि हमें पता ही नहीं था। हाँ, मेथनॉल से एथेनॉल की तरफ जाओगे तो एक कार्बन बढ़ता है, बहुत ही बड़ी बात कर दी है लोग ने। दूसरी बात, chemical properties of members of homologous series show similarity. मतलब जो भी मेंबर्स होते हैं homologous series के, उनके केमिकल रिएक्शंस सिमिलर होते हैं। They take part in similar chemical reactions, ये हमने बताया ना, ठीक है ना। फिर physical properties of members of homologous series show gradation, gradual increase दिखता है फिजिकल प्रॉपर्टी में। एंड एक आखिरी बात, all the members of homologous series can be represented by the same general molecular formula. Same general formula use करके हम सारे मेंबर्स को रिप्रेजेंट कर सकते हैं। अल्कोहल की बात करें तो आर ओ एच, ठीक है ना, यहां तक बात समझ में आ गई। थोड़ा आगे चलते हैं। अब आपके टेक्स्ट बुक में अल्कोहल का, अल्केन का, अल्कीन का, सबका homologous series का पूरा टेबल दिया हुआ है, लेकिन ना तो वो कभी एग्जाम में आता है, ना वो टेक्स्ट बुक के पीछे वाले क्वेश्चंस में पूछा हुआ है, ठीक है। तो उसको बाय हार्ट करने की, रट्टा मारने की कोई जरूरत नहीं है, सिर्फ आपके अंडरस्टैंडिंग के लिए, एक्सप्लेनेशन के लिए दिया हुआ है, तो उसको हम सिर्फ समझ लेते हैं, ठीक है। चलो बात करें अल्केन की, इसका जी एफ जनरल फॉर्मूला क्या होता है भाई, C N H two N plus two. इसको यूज करके हम पूरा टेबल बना सकते हैं। चलो ये हमने ऑलमोस्ट बनाया हुआ है, ठीक है ना, लेकिन यहां पर कुछ चीजें एक्स्ट्रा हैं सच एज बॉइलिंग पॉइंट। चलो तो पहला वाला हमारा मेंबर क्या है, मीथेन, जिसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला हमें पता है सी एच फोर। अब इसको और खोल के नहीं लिख सकते, तो इसका स्ट्रक्चरल फॉर्मूला भी सी एच फोर ही है, ठीक है ना। कितने कार्बन एटम है, एक ही है, लिख दो। बॉइलिंग पॉइंट कितना है, minus one sixty two degree Celsius, बहुत कम है। दूसरा मेंबर कौन है हमारा, इथेन। मॉलिक्यूलर फॉर्मूला क्या है, सी टू एच सिक्स। इसको हम खोल के लिख सकते हैं, तो इसका structural formula C H three single bond C H three. कितने कार्बन एटम है, दो कार्बन एटम है। बॉइलिंग पॉइंट कितना है, minus eighty eight point five degree Celsius. Physical property में ग्रेडेशन दिख रहा है, बॉइलिंग पॉइंट बढ़ते हुए दिख रहा है, ग्रेजुअल इंक्रीज दिख रहा है। एंड एक और बात, अगर हम ईथेन का एंड मीथेन का फॉर्मूला सबट्रैक्ट करके देखें, C two H six minus C H four, तो डिफरेंस क्या आता है, सी एच टू, मिथिलीन यूनिट का डिफरेंस आता है। मिथिलीन यूनिट का डिफरेंस है तो मॉलिक्यूलर मास में कितना डिफरेंस होगा, 14 डाल्टन्स का, ठीक है ना। सारी प्रॉपर्टीज फॉलो हो रही है यहाँ पे। चलो फिर हमारा तीसरा मेंबर है प्रोपेन, जिसका फॉर्मूला क्या है, C three H eight. Structural formula कैसा रहेगा, C H three C H two C H three. कितने कार्बन है, तीन कार्बन है। बॉइलिंग पॉइंट बढ़ेगा, कितना हो जाएगा, माइनस फोर्टी टू डिग्री सेल्सियस। बहुत बढ़िया। फोर्थ मेंबर हमारा ब्यूटेन, फॉर्मूला है सी फोर एच टेन। खोल देंगे, स्ट्रक्चरल फॉर्मूला क्या रहेगा, C H three C H two C H two C H three. चार कार्बन एटम है, लिख देंगे वहां पे। एंड उसका बीपी मतलब boiling point is at zero degree Celsius. Cool. Fifth member pentane, C five H twelve, structural formula खोल के लिखो उसको, C H three C H two C H two C H two C H three. पांच कार्बन है, लिख दो यहां पर। एंड इसका बॉइलिंग पॉइंट कितना है, 36 डिग्री सेल्सियस। सारे कैरेक्टर्स फॉलो हो रहे हैं, हो रहे हैं कि नहीं हो रहे हैं? नेबरिंग मेंबर्स के बीच में मिथिलीन यूनिट का डिफरेंस है, मॉलिक्यूलर मास में 14 डाल्टन्स का डिफरेंस है। फिर जैसे जैसे हम आगे जाते हैं एक एक कार्बन एटम बढ़ रहा है, methane, ethane, propane, butane, pentane, एक एक कार्बन बढ़ रहा है, ठीक है। केमिकल प्रॉपर्टीज में सिमिलैरिटीज हैं, फिजिकल प्रॉपर्टी में ग्रेडेशन दिख रहा है, and all the members can be represented by the same general formula C N H two N plus two. मुद्दा समझ में आया, सारे कैरेक्टर्स फॉलो हो रहे हैं। तो what is this? This is the homologous series of alkane. बस इसी तरह से अल्कीन का बना लेंगे तो भाई मजा ही आ जाएगा। अल्कीन का जी एफ जनरल फॉर्मूला कितना है, सी एन एच टू एन। इसको यूज करते हैं, फटाफट टेबल बना देंगे।
एल्कीन में डबल बॉन्ड होता है, तो यहां पर एक कार्बन से तो हम एल्कीन नहीं बना सकते, तो अपना फर्स्ट मेंबर अल्कीन का कौन है? इथीन है, जिसमें दो कार्बन एटम होते हैं। मॉलिक्यूलर फार्मूला है सी टू एच फोर, ठीक है। Structural formula C H two double bond C H two. कितने कार्बन है? दो कार्बन है। एंड बॉइलिंग पॉइंट कितना है? माइनस एक सौ दो डिग्री सेल्सियस। बढ़िया। चलो सेकंड मेंबर है प्रोपीन, सी थ्री एच सिक्स हो जाएगा, बराबर C N H two N C three H six. Structural formula C H three single bond C H double bond C H two. अब इसमें कितने कार्बन एटम है? तीन कार्बन एटम है, लिख देंगे। बॉइलिंग पॉइंट है माइनस फोर्टी एट। फिजिकल प्रॉपर्टी में ग्रेजुअल इंक्रीज नोटिस कर रहे हैं हम, देख रहे हैं। तीसरा मेंबर कौन है? वन ब्यूटीन। अच्छा, अभी वो वन क्यों लगाया हुआ है आगे, इसका मतलब अगर आपको पता है तो कमेंट में पोस्ट करो, अगर नहीं पता है तो आईयूपीएसी लेक्चर जो नेक्स्ट लेक्चर होगा उसमें आपको मैं अच्छे से बताऊंगा, डिटेल में बताऊंगा, अभी नहीं बता रहा हूं। अगर आपको पता है तो पोस्ट कर देना। One butene, molecular formula C four H eight and इसका स्ट्रक्चरल फॉर्मूला कैसा दिखेगा? C H three single bond C H two single bond C H double bond C H two. कितने कार्बन एटम है भाई? चार कार्बन एटम है। एंड बॉइलिंग पॉइंट कितना है? Minus six point five degree Celsius. And आखिरी मेंबर यहां पे दिया हुआ है वन पेंटीन, वन क्यों लगाया हुआ है नहीं बताऊंगा, पता है तो पोस्ट कर देना, मतलब बताऊंगा अगले लेक्चर में, ठीक है, डरो मत। वन पेंटीन फॉर्मूला क्या है? सी फाइव एच टेन। कैसे लिखेंगे इसको? C H three C H two C H two C H double bond C H two. कितने कार्बन एटम है? पांच। बॉइलिंग पॉइंट कितना है? थर्टी डिग्री सेल्सियस। याद रखने की कोई जरूरत नहीं है पूरा टेबल, कमेंट में पूछना मत सर बाय करना है, नहीं करना है, कुछ भी बाय करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ आपको स्ट्रक्चरल फॉर्मूला ड्रॉ करने आना चाहिए यूजिंग द जनरल फॉर्मूला, ठीक है। कोई भी आपको बोले प्रोपीन बना के दिखा तो आपको बनाने आना चाहिए, ये टेबल नहीं पूछेंगे, बॉइलिंग पॉइंट नहीं पूछने वाले हैं, ठीक है। सो उसका कोई भी टेंशन या पेन मत लो। एंड फिर जस्ट बिकॉज मुझे थोड़ी खुजली है तो अल्काइन का भी हम टेबल बना लेते हैं, पूरा टेबल नहीं बनाऊंगा। इसका जीएफ क्या है भाई? C N H two N minus two. इसका मैं सिर्फ आपको नेम एंड मॉलिक्यूलर फार्मूला बता रहा हूं, स्ट्रक्चर आप बनाओ। पहला मेंबर कौन रहेगा? Ethyne, molecular formula C two H two, बहुत simple. Propyne C three H four, structural formula आपको बनाना है। फिर आता है वन ब्यूटाइन, वन क्यों लिखा हुआ है नहीं बताऊंगा। C four H six and one pentyne C five H eight. इसका स्ट्रक्चर आप बना के देखो, प्रैक्टिस करो, बहुत मजा आएगा। थोड़ा आगे चलते हैं, लगा लेते हैं कुछ Question Answers. पहला सवाल, explain with an example hetero atom in a carbon compound. ये हमने लास्ट लेक्चर में, Lecture 3 में अच्छे से पढ़ा हुआ है। हेटेरो एटम क्या होता है? कार्बन कंपाउंड में से एक हाइड्रोजन निकालकर किसी दूसरे एलिमेंट का एटम अगर लगा दें तो उस एटम को हेटेरो एटम बोलते हैं।
वो हेलोजन हो सकता है, chlorine, bromine, iodine, fluorine, nitrogen हो सकता है, ऑक्सीजन हो सकता है, फॉस्फोरस, सल्फर, ये सारे एटम कौन है? हेटेरो एटम है। समझ रहे हो? देखो एक्सप्लेनेशन दिया हुआ है, हाइड्रोजन को रिप्लेस करने वाले एटम को हेटेरो एटम बोलते हैं। एंड एक एग्जांपल दिया हुआ है C H three C L methyl chloride. In this example one hydrogen atom is replaced by chlorine in methane. Methane क्या है? सी एच फोर, उसमें से एक हाइड्रोजन निकाल के क्लोरीन लगाया, क्लोरीन क्या है? हेटेरो एटम है, ठीक है ना। फिर फंक्शनल ग्रुप एक्सप्लेन करो विद एन एग्जांपल। या तो एक सिंगल हेटेरो एटम हो सकता है, लिसन टू मी, या तो एक सिंगल हेटेरो एटम हो सकता है या फिर ग्रुप ऑफ हेटेरो एटम जिसको आप अगर कार्बन कंपाउंड में लगाओगे तो उस कार्बन कंपाउंड का फंक्शन चेंज हो जाता है, प्रॉपर्टीज चेंज हो जाती है, ठीक है ना। तो उस हेटेरो एटम को या फिर ग्रुप ऑफ हेटेरो एटम को फंक्शनल ग्रुप बोलते हैं। ये रहा एक्सप्लेनेशन, ये रहा एग्जाम्पल। अल्कोहल ग्रुप होता है OH, हाइड्रोक्सिल ग्रुप, उसको आप अगर एल्केन में लगा दो या फिर किसी अल्कीन में लगा दो तो अल्कोहल बन जाता है। एग्जाम्पल देखो C H three O H, what is this? Methyl alcohol, IUPAC name methanol. ठीक है, बढ़िया, बहुत सिंपल है। चलो फिर ये लोग ने पूछा है give any four functional groups containing oxygen. Oxygen वाले चार फंक्शनल ग्रुप बताने हैं, ठीक है, उनका नेम लिखना है, स्ट्रक्चरल फॉर्मूला लिखना है एंड सबका एक एग्जांपल देना है। तो ये आ जाता है हमारा टेबल। हमारा हेटेरो एटम कौन है? ऑक्सीजन है। चार फंक्शनल ग्रुप हमने कौन से लिए हैं? Alcohol, aldehyde, ketone, carboxylic acid. सबका स्ट्रक्चरल फॉर्मूला दिया हुआ है। हमने याद रखने का भी एक तरीका पढ़ा था ना लास्ट लेक्चर में, R O H R C O O H R C H double bond O R C R double bond O. तो ये हो जाएंगे आपके चार functional group, alcohol, acid, aldehyde, ketone. उनका कंडेंस स्ट्रक्चरल फॉर्मूला लिख देना एंड सबका एक एक एग्जाम्पल दे दो, ठीक है ना। एथेनॉल आ जाएगा, एसिटिक एसिड आ जाएगा, एसिटल्डिहाइड आ जाएगा, प्रोपेनॉन आ जाएगा। प्रोपेनॉन को हमने डाइमिथाइल कीटोन बोला था, उसका कॉमन नेम बताया हुआ था। लास्ट लेक्चर अगर देखा है तो ही समझेगा टेबल, नहीं तो नहीं समझेगा, ठीक है ना। चलो फिर फोर्थ, फोर्थ होना चाहिए ना, नहीं थर्ड, हाँ थर्ड क्वेश्चन दिया हुआ है, give names of three functional groups containing three different heteroatom. तीन अलग अलग हेटेरो एटम लेकर फंक्शनल ग्रुप बनाने हैं। Write name and structural formula of one example. तो ये आ जाता है हमारा टेबल। तीन हेटेरो एटम अलग अलग कौन से लिए हुए हैं? एक तो हेलोजन लिया हुआ है, ऑक्सीजन लिया है, नाइट्रोजन लिया है। तो हमारे तीन फंक्शनल ग्रुप कौन से हैं? एक तो हेलो, एक कीटोन लिया हुआ है। कीटोन की जगह पे आप अल्कोहल ले लो, आप एसिड ले लो, आप एल्डिहाइड ले लो, एस्टर ले लो, ईथर ले लो, कोई भी ले लो, जो आपको जमता है वो ले लो। एंड नाइट्रोजन का अमाइन लिया हुआ है, ठीक है। तीनों का structural formula, condense structural formula और एग्जाम्पल दिया हुआ है। बहुत ही सिंपल चीज है जो हमने लास्ट लेक्चर में देखी है, अगर आपने वो देखा है तो ही समझेगा, ठीक है।
अभी फोर्थ क्वेश्चन, अब तक जो हमने क्वेश्चन देखे वो आपके टेक्सचुअल क्वेश्चन थे from the exercise in the text book. अब जो हम क्वेश्चंस कर रहे हैं वो सैंपल पेपर वाले क्वेश्चन हैं, ठीक है ना। कंप्लीट द चार्ट। अब यहां पर एक homologous series दी हुई है, खाली डब्बे दिए हैं, हमें वो भरने हैं। किसकी homologous series है ये? सी टू एच टू, ये इथाइन होता है ना, तो ये किसकी homologous series है? अल्काइन की homologous series है। फॉर्मूला क्या होता है अल्काइन का? C N H two N minus two, उसको यूज करो एंड फटाफट फॉर्मूला बना दो। एक और तरीका है, सिर्फ एक मिथिलीन यूनिट भी ऐड करोगे ना तो आपको नेक्स्ट फॉर्मूला मिल जाएगा। सी टू एच टू में सी एच टू ऐड करो तो क्या हो जाएगा? सी थ्री एच फोर हो जाएगा। इसमें सी एच टू ऐड करो तो क्या हो जाएगा? सी फोर एच सिक्स हो जाएगा। उसमें सी एच टू ऐड करो सी फाइव एच एट हो जाएगा। इसमें सी एच टू ऐड करो क्या हो जाएगा? सी सिक्स एच टेन हो जाएगा। सी एच टू ऐड करो सी सेवन एच ट्वेल्व हो जाएगा। देखो ना, बहुत ज्यादा सिंपल है, सिर्फ मिथिलीन यूनिट ऐड करते जाओगे तो आपको नेक्स्ट मेंबर मिल जाएगा बहुत इजीली, ठीक है। चलो, write the names of first four member of homologous series of alkenes. Alkene के फर्स्ट फोर मेंबर बताने हैं। अब यहां पे पहला मेंबर कौन है? इथीन है ना, मीथीन नहीं होता, इथीन से शुरू होता है। तो ethene, propene, butene and pentene. <coughs> Pentene silky smooth बालों के लिए, बढ़िया। चलो फिर six question, define functional group and complete the following table. हमने ऑलरेडी डिफाइन तो कर दिया है फंक्शनल ग्रुप को, टेबल फिल करना है। देखो टेबल में दो कंपाउंड दिए हैं, ethyl alcohol and acetaldehyde. Ethyl alcohol का फंक्शनल ग्रुप क्या है? OH। फॉर्मूला क्या है? सी टू एच फाइव ओ एच, ठीक है। एसिटल्डिहाइड, एल्डिहाइड का फंक्शनल ग्रुप क्या होता है? C H O, and formula क्या दिया हुआ है? C H three C H O, that is acetaldehyde. Last lecture में हमने देखा है, अगर वो देखा है तो आपको समझेगा। बढ़िया, चलो complete the chart and write the general formula of alkanes. Alkanes का homologous series दिया हुआ है सी एच फोर, दूसरा कौन है? सी टू एच सिक्स है, ठीक है पता है। सी थ्री एच एट है प्रोपेन, सी फोर एच टेन है butane, C five H twelve pentane, and इसका जनरल फॉर्मूला लिख दो एल्केन का C N H two N plus two, बात वहीं पे खत्म हो जाएगी। बहुत बढ़िया। फिर एथ सवाल, eighth question, write name of the first four member of homologous series of alcohol. Alcohol की सीरीज के फर्स्ट फोर मेंबर लिखने हैं, बहुत ही ज्यादा simple, methanol, ethanol, propanol and butanol. And यहीं समाप्त करते हैं हम आज का हमारा कार्यक्रम, आज का हमारा लेक्चर। देखो कंसेप्ट इजी है, homologous series भी इजी है, फंक्शनल ग्रुप को समझना भी इजी है।
सिर्फ एक बात बताना चाहूंगा, जब तक आप खुद लिखकर जनरल फॉर्मूला याद करके कंपाउंड्स का जब तक आप स्ट्रक्चर खुद नहीं बनाओगे तब तक ये याद नहीं रहेगा, तब तक आपको ये लेसन नहीं समझ में आएगा, फील नहीं आएगा लेसन में। ठीक है, डरा नहीं रहा हूं मैं, सिर्फ इतनी बात बता रहा हूं कि जब तक आप खुद सेल्फ स्टडी करते वक्त लिखोगे नहीं, राइटिंग प्रैक्टिस नहीं करोगे ना, ये चैप्टर आपसे नहीं होगा। Specially this chapter, specially organic chemistry बिना लिखे नहीं होती, ये एक बात याद रखना। ठीक है, ज्यादा फालतू का ज्ञान नहीं दूंगा, यहीं समाप्त करते हैं। Thank you very much for watching.